नमस्ते मास्टर, नमस्ते सर जी।
हाँ हाँ खुश रहो खुश रहो। बहुत अच्छा साफ सुथरा से तुम लोग स्कूल आया है, बहुत अच्छा लगा देख करके।
हमारा वाला ड्रेस नया है सर जी, अरे मेरा भैया का भी ड्रेस नया है, इसी के लिए अच्छा लग रहा है। हाँ सर जी, लेकिन हम लोग के स्कूल में बेंच का सुविधा नहीं है। बेंच का सुविधा रहता सर जी तो हम लोगों का ड्रेस जल्दी से गंदा नहीं होता, फटता नहीं।
अरे ये तो प्राइमरी स्कूल है, कोनो इंग्लिश मीडियम में थोड़ी है कि तुमको बेंच मिलेगा ही यहाँ बैठ के पढ़ने के लिए। सरकार जो चीज़ का फैसिलिटी देगा वही ना हम लोग देंगे।
डोमन केतना कड़क बच्चा लोगन से भी बात करत है। सही में बड़ी घमंड हो गईल है दुमनवा के। आ मास्टर बन के तो कोनो ज्यादा ही एकदम ठाट बाट में स्कूल आवता। सब बचवन से भी कड़क से बतियावता। हम ई लगे छुप छुप के सुनत ही, अगर कोई देख लिए न तब तो बड़ी बवाल हो जाई भुर्रा। डोमन के प्यार में हम पागले भे गईले ही। जब तक इके एक नजर नहीं देखिला तब तक हमार जियरा एकदम बेचैन होते जाएला। डोमन के तो हमार कोई परवाहे नइखे। का सरकारी नौकरी लाग गईल, हमके भुलाइए गईल।
मास्टर जी आपसे एगो बात कहना था, स्कूल में बच्चा लोग को ड्रेस नहीं मिलेगा, ड्रेस बच्चा लोग को फाट गया है। सरकार के तरफ से तो स्कूल से में तो ड्रेस मिल रहा है सब स्कूल में।
अरे देखिए, आपको इतना हड़बड़ाने से नहीं होगा। सरकार के तरफ से जो भी चीज़ आता है हम लोग दे देते हैं बच्चा को। आपको इस तरह से आके पूछताछ करने से कोई फायदा नहीं है।
सर जी हमार बेटा बेटी स्कूल आवेलन, उ लोगन कहत रहलन कि स्कूल में खाना बनेला उ एकदम अच्छा नहीं लागेला। तनी सुन स्कूल में खाना अच्छा बनवाल करी सर जी, काहे कि खाना से ही बाल बच्चा खाहियन पेट भरियन अच्छा से, तबे तो पढ़ाई करियन।
अब देखिए, स्कूल में दो चार आदमी का तो खाना नहीं ना बन रहा है, नहीं में तो लगभग चार से पाँच सौ बच्चा का खाना बन रहा है। तो देखिए, खाना तो जैसे सबके लिए बनता है, अब उतना ज़्यादा लोग का खाना बनेगा तो स्वादिष्ट तो नहीं बनेगा। अरे सरकार जितना मटेरियल देता है हम लोग को बनाने के लिए, बस वही मटेरियल डला के खाना बनता है। इसमें अब हम लोग क्या करेंगे, जैसा बनता है बच्चा लोग को तो वैसा ही खाना पड़ेगा।
बाप रे बाप, डोमन तो गार्जियन से भी बड़ी कड़क से बात करता। एकदम मास्टर वाला फीलिंग आवता दुमनवा पे।
मास्टर जी, मास्टर जी, मेरा चाचा का बेटी और बेटा स्कूल आज नहीं आने सका। उन लोग का स्कूल ड्रेस फट गया है और स्कूल का जूता फट गया है। तो मेरा चाचा का बेटी और बेटा के लिए स्कूल ड्रेस और जूता दे दीजिएगा सर जी हमको, हम ले जाके दे देंगे तो कल वो लोग भी स्कूल आएगा पढ़ने के लिए। हाँ सर जी, मेरा चाचा भी बोल के भेजा है कि मास्टर को बोलने के लिए और स्कूल ड्रेस और जूता मिल जाएगा तो कल से वो लोग आएंगे स्कूल पढ़ने।
अरे कैसे तुम लोग को मिल जाएगा तेरा चाचा चाची का बेटा बेटी का ड्रेस? हैं, तुम लोग पागल उगल हो क्या? वो लोग स्कूल आके पढ़ाई नहीं करेगा और ड्रेस और जूता मिल जाएगा? हैं, तुम लोग का बच्चा लोग का आदत बहुत खराब है। हम देखते हैं जिस समय ड्रेस और जूता मिलने का रहता है उस समय तुम लोग स्कूल ठीक आएगा, और जब मिल जाएगा उसका बाद घर में उसको सहेज के रख देगा कि मेरा फटे नहीं, मेरा पुराना हो नहीं, और स्कूल भी नहीं आना है पहन के। हाँ।
अरे वाह, आप तो ई स्कूल के पूरा रूल संभालिए के रही लागता डोमन, एकदम बड़ी कड़क से बतियावता।
मास्टर जी अगर बच्चे को नाम से आया है ड्रेस और जूता तो आप दे दीजिए। वो बच्चा लोगन के जगह नहीं है ड्रेस तबे स्कूल नहीं आवत होहियन।
अरे आप जो काम से आए हैं आप वो काम करिए। कैसे दे दे हम बच्चा को स्कूल आता नहीं है ड्रेस और जूता? हैं, सरकार क्या बेवकूफ है? आप लोग सरकार को बेवकूफ बनाते हैं क्या? हैं, वो बच्चा जब तक स्कूल नहीं आएगा तब तक उसको ड्रेस और जूता नहीं मिलेगा। बड़ी गलती भे गई प्राइमरी स्कूल कर मास्टर बन के, उकर से अच्छा कोनो कॉलेज उलेज के चपरासी भी बने रहती तो ठीक रहता। बड़ी हियाँ गार्जियन लोगन आए के दिमाग खावे लन, सरकारी स्कूल सरकारिये जैसन है।
मास्टर जी अब की बार सरकार कब तक देवी बच्चा लोगन के पढ़े लिखे कर खाए पिए कर पैसा जे दो दो हजार देवेला साल में देवी नहीं का इस बार?
आपको हर साल पैसा मिल जाता है ना, आपका अकाउंट में आ जाता है ना, तो इस साल भी आ जाएगा। आप इतना क्यों टेंशन ले रहे हैं? क्या आपका बच्चा का वो दो हजार पैसा से ही आपका घर चलता है क्या? आप काम उम नहीं करते हैं? काम उम करिए, बच्चा का पैसा में इतना लालच मत करिए। सरकार बच्चा को पढ़ने लिखने के लिए देता है, आप वो पैसा का फायदा उठाने के चक्कर में मत रहिए।
मास्टर जी का करी, गरीबी बहुत खराब भेवेला, वह सरकार पैसा देवेला तो नून तेल घर के चलाईला सब मास्टर जी।
आप भी तो देखने में हट्ठे कट्ठे जवान लगते हैं, आप भी तो काम करेंगे तो डेली का तो आप हमको लगता है दो सौ तीन सौ रुपया हाजिरी में आप भी कमा ही लेंगे, तो दो सौ तीन सौ रुपया कम नहीं है आपको घर चलाने के लिए रोज का।
यहाँ स्कूल में मास्टर बन के पढ़ावे आइले है कि सबको ज्ञान बांटे, ई जगह तो ज्ञान बांटले चलता।
मास्टर जी का बताएं, सात सात बच्चा है, सात सात बच्चा को पढ़ाना लिखाना खिलाना पिलाना कपड़ा लत्ता, हालत खराब हो जाता है मास्टर जी।
अरे आजकल के समय में भी कोई सात सात बच्चा पैदा करता है क्या? इतना महंगाई का समय चल रहा है। एक अगर ज्यादा से ज्यादा दो, एक लड़का एक लड़की, उससे तीसरा चौथा नहीं लेना चाहिए। इसी के लिए तो ये बुरा हाल होता है आप लोग का, कमाई का ठिकाना नहीं रहता है, बच्चा का लाइन लग जाता है।
अरे वाह, दुमन तो बड़ा ज्ञान बांटले चलता। अब कहे गो के बच्चा पैदा करे के चाही, वो भी लागता यही बताई।
सर जी बुरा नहीं मानिएगा तो आपसे एगो बात पूछे।
हाँ हाँ पूछिए ना, दो घंटा से तो मेरा दिमाग खराब कर ही रहे हैं, और एक घंटा दिमाग खराब कर ही लीजिए। यही तो होता है सरकारी स्कूल को मास्टर बनने से नुकसान।
मास्टर जी अभी आपका बियाह नहीं हुआ है का?
नहीं नहीं, अभी मेरा शादी नहीं हुआ है। जिस लड़की से शादी करने वाले थे हम, उसको सरकारी नौकरी का जॉब चाहिए था। अब मेरा भी सरकारी नौकरी लग ही गया है, अब मेरा शादी हो जाएगा।
अच्छा, ओकर मतलब दुमन हमार बारे में कहता।
हमें तो कहले रही कि नौकरी लागी तब भी बियाह करब, और दुमनवा हमरे बतिया के याद करता, ओकर मतलब दुमन हमरे से बियाह करी।
सर जी इसी के लिए आप नहीं समझ पा रहे हैं मेरा प्रॉब्लम। आप शादीशुदा नहीं हैं, अगर शादीशुदा होते तो जरूर समझते।
अच्छा ठीक है ठीक है, हमको समझना भी नहीं है आपका प्रॉब्लम। और कोई काम है? नहीं तो हम जा रहे हैं पढ़ाने के लिए और हमको दूसरा क्लास में भी जाना है पढ़ाने के लिए। चलो बच्चों चलो, तुम लोग यहाँ खड़ा हो के क्या बहस सुन रहा है? चलो चलो पढ़ने बैठो, क्लास चालू हो गया है, चलो।
वाह, दुमन के ते मास्टर के रूप में देख के एकदम मजा आ गईल। एकदम मास्टरे जैसन भेयब करता। का रहे दुमन, का भे गईल। एके बेर हम कहले रही कि हमके बियाह नइखे करे, नौकरी करी तबे करब, लेकिन दुमन उसन बन के दिखा देलक। वाह दुमन वाह है, लेकिन दुमन काबिलदार लड़का। तुझे ना देखूं तो चैन मुझे आता नहीं है, एक तेरे सिवा कोई और मुझे भाता नहीं है। कहीं तो मुझे प्यार हुआ तो नहीं। है।